हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care चैनल। अभी अप्रैल और मई का महीना चल रहा है। बाज़ार में हर जगह तरबूज यानी कि watermelon बहुत ही पर्याप्त मात्रा में अवेलेबल रहता है। अगर आप गर्भवती हैं तो आपके मन में ये सवाल ज़रूर उठ रहा होगा कि pregnancy में आपको watermelon यानी कि खरबूजा खाना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि प्रेग्नेंट होते ही आपको हमेशा ही इस बात का डर रहता है कि क्या खाएं क्या ना खाएं, क्या क्या खाने से आपका बच्चा हेल्दी रहेगा और आप भी हेल्दी रहेंगे और क्या खाने से आपको परहेज़ करना चाहिए। सो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे खरबूजा यानी कि watermelon के बारे में। क्या आपको pregnancy में watermelon खाना चाहिए और अगर आप pregnancy में watermelon खाते हैं यानी कि खरबूजा खाते हैं तो आपको इससे क्या-क्या बेनिफिट्स मिल सकता है और कब आपको खरबूज खाने से परहेज़ करना है। देखिए फ्रेंड्स, खरबूज यानी कि watermelon एक हाइड्रेटेड फूड है, यानी कि इसमें लगभग नब्बे भी फीसदी वाटर होता है और इसके साथ-साथ इसमें कार्बोहाइड्रेट और विटामिन्स जैसे कि विटामिन ए एंड सी और बहुत सारे अमाउंट्स में मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं। Watermelon यानी कि खरबूजा में ल्यूटिन और लाइकोपिन नाम का दो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि आपके बॉडी को प्रोटेक्ट करता है डिजीज़ में और डैमेज से। ये आपके आई को सुरक्षित रखता है, आपके लंग्स को सुरक्षित रखता है, आपके किडनी और साथ ही साथ आपको हार्ट को भी प्रोटेक्ट रखता है। सो चलिए हम जानते हैं कि अगर आप खरबूजे खाते हैं pregnancy में तो उसका क्या-क्या फ़ायदे आपको मिल सकता है। कई कारणों के वजह से, कुपोषण के वजह से या फिर मिनरल्स या फिर एंटीऑक्सीडेंट के कमी से कारण से या फिर विटामिन्स के कारण से बहुत सारी महिलाओं को प्री टर्म बर्थ होता है, यानी कि समय से पहले उनका बच्चा पैदा हो जाता है। अगर एक गर्भवती महिला नियमित रूप से खरबूजा खाती है तो उनका प्री टर्म लेबर होने का रिस्क भी कम हो जाता है, यानी कि समय से पहले उनका डिलीवरी का जो रिस्क होता है वो कम हो जाता है। और भी जो जितने सारे कॉम्प्लिकेशन है pregnancy में वो भी कम हो जाता है, जैसे कि प्री एक्लम्पसिया। प्री एक्लम्पसिया एक कंडीशन है जिसमें कि गर्भवती महिला का जो ब्लड प्रेशर होता है वो हाई हो जाता है, इसीलिए उनका हाथ पैर फूलने लगता है और साथ ही साथ जब वो पेशाब करते हैं यानी कि यूरिनेट करते हैं उनके पेशाब में प्रोटीन भी लॉस हो सकता है। सो ये एक डेंजरस सिचुएशन होता है। इस सिचुएशन के वजह से उस महिला को प्री टर्म लेबर भी हो सकता है और बच्चा के भी गर्भ में सुरक्षित नहीं होता है। अगर आप रोज़ाना watermelon यानी कि खरबूजा खाते हैं तो आपको प्री एक्लम्पसिया होने का बहुत ही कम चांसेस रहता है। गर्भावस्था के पूरे नौ महीने में आपको हाइड्रेट रहने की बहुत ज़रूरत है। आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी अच्छे से होना चाहिए, क्योंकि अच्छा ब्लड सर्कुलेशन अगर होगा तो आपका बेबी अच्छे से नरिश होगा और अच्छे से ग्रो होगा। और साथ ही साथ हाइड्रेट रहना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि बच्चा जिस थैली में रहता है उसमें पानी भरा हुआ होता है, जिसको कि हम एमनियोटिक फ्लूइड बोलते हैं। अगर एमनियोटिक फ्लूइड कम हो जाता है pregnancy के दौरान तो आपका प्री टर्म लेबर भी हो सकता है, बच्चे का ग्रोथ भी रुक सकता है और कभी-कभी बहुत ज़्यादा कम हो जाने से एमनियोटिक फ्लूइड बच्चे का डेथ भी हो सकता है। सो अगर आप watermelon खाते हैं pregnancy के दौरान तो ये सब कॉम्प्लिकेशन से भी आप बच सकते हैं और आप हाइड्रेट भी रहेंगे, आपका बच्चा ठीक से ग्रोथ करेगा और आपका जो प्री टर्म लेबर का जो चांस है वो भी कम हो जाएगा। आपका फीटल ग्रोथ भी अच्छा रहेगा, यानी कि बच्चा आपके कोख में अच्छी तरह से ग्रो करने लगेगा और जो बर्थ डिफेक्ट होता है यानी कि बच्चे का विकलांग होने का जो चांसेस होता है वो भी कम हो जाएगा। और एक जो समस्या होता है गर्भवती महिलाओं को पूरे नौ महीने के दौरान वो है डाइजेशन। बहुत सारे महिलाओं को डाइजेशन नहीं होता है, उनकी हज भी नहीं होता है, कॉन्स्टिपेशन होता है। तो अगर आप खरबूजा या फिर watermelon pregnancy के दौरान खाते हैं तो आपको डाइजेशन अच्छे से होगा, कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम भी नहीं रहेगा और साथ ही साथ आपका जो वाटर रिक्वायरमेंट है यानी कि जो पानी का जो रिक्वायरमेंट है वो भी आ, हो जाएगा। लेकिन कुछ कंडीशंस होते हैं जहाँ पर कि आपको watermelon नहीं खाना चाहिए। अगर आपको टाइप टू डायबिटीज़ है या फिर आपको पीसीओडी है या फिर आपको गेस्टेशनल डायबिटीज़ है तो आपको खरबूजे से थोड़ा परहेज़ करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप खरबूज बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, लेकिन आपको उसका क्वांटिटी कम रखना चाहिए क्योंकि खरबूजे में बहुत ज़्यादा अमाउंट में कार्बोहाइड्रेट होता है और थोड़ा कम अमाउंट में फाइबर होता है। सो अगर आपको इन तीनों कंडीशन है तो आप खरबूजे थोड़ा थोड़ा मात्रा में खाएं, लेकिन अगर आपको ये सब समस्या नहीं है तो बेझिझक ही आप pregnancy में खरबूजे खा सकते हैं। pregnancy के लिए खरबूजा एक वरदान से कम नहीं है। सो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। सो और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए stay healthy and stay happy.